देश को आज़ादी दिलाने के लिए जिस तरह से लोगों ने शहादत दी थी, उसी तरह से राम जन्मभूमि को आज़ादी दिलाने के लिए कार सेवकों ने जो शहादत दी, उसी का ग्राउंड जीरो पर पहुंचा ABP News. अभी ABP News जोधपुर के मथानिया में है, जहां से जो सेठाराम परिहार थे, जो उस कार सेवक बनकर गए थे और उनको गोली लगने से उनकी जान चली गई थी। और ये कुछ कार सेवक हमारे साथ हैं जो बताएंगे कि उस दौरान क्या हुआ था और किस तरह के मंजर था। सर, आपका क्या नाम है बताइए?
भंवर भारती मथानिया। बहुत ही डरावना मंजर था। हम लोगों के ऊपर वहाँ गोलियाँ बरसाई जा रही थी और चुन चुन के मारा जा रहा था और हम लोग ये नहीं सोच पाए कि हम लोग वापस पहुँचेंगे। और आज जो भव्य मंदिर बन रहा है, हम लोगों को ये लग रहा है कि वो मेहनत इतना रंग लाई है और इतनी खुशी है हमें, जिसका कोई औसतन हम बता नहीं सकते, ठीक है ना। और जहाँ सेठाराम जी का जो समाधि स्थल है, यहाँ हर महीने कार्तिक पूर्णिमा को बहुत बड़ा उत्सव किया जाता है, धर्मसभा होती है और गांव के लोग कबड्डी प्रतियोगिता और क्रिकेट प्रतियोगिता भी रखते हैं।
तो मुझे ये बताओ, आपको ये लगता था कि उस दौरान जब वहाँ पे पहुँचे थे कि एक बार वापस जा पाएंगे और इस तरह का भव्य राम मंदिर बनेगा? अब आपके सामने ये है भव्य मंदिर बनने की तैयारी बन चुका है, वहाँ पे जाने के लिए किस तरह का उत्साह आप में, क्योंकि वो जो आपने संघर्ष किया था उसको देख के।
हम लोग यहाँ से जब गए थे वो उत्साह तो बहुत ही अच्छा उत्साह था, लेकिन जब गोलियाँ चल रही थी, जो हमको ये नहीं लग रहा था कि हम लोग वापस गांव पहुँचेंगे, और हम गांव पहुँच गए। और अब हम लोगों को तो ये पहुँच रहा है कि हमारा लग रहा है कि हमारे लिए स्वर्ग यही है, क्योंकि जो मेहनत की थी और वो आज राम मंदिर बन रहा है।
ये तो भंवर भारती जी जिन्होंने बताया कि किस तरह के हालात थे और कैसे पहुँचे थे। अब आप भी हैं जो कार सेवक बनकर गए थे, दो बार कार सेवक बने थे, और जिस तरह से आप लोगों में जो जज्बा था वहाँ तक पहुँचने का, कैसे पहुँचे थे, क्या कुछ किया था आप लोगों ने?
राम मंदिर निर्माण का जब आह्वान किया गया तो हम यहाँ मथानिया से ट्रक के द्वारा बीकानेर गए, बीकानेर से दिल्ली और दिल्ली से इलाहाबाद, और इलाहाबाद से पैदल कहीं बस की सुविधा दी, कहीं रेल की सुविधा ली और इस प्रकार हम स्थानीय लोगों के सहयोग के द्वारा वहाँ अयोध्या पहुँचे। उस समय के तत्कालीन जो सरकार थी वो कह रही थी यहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता। इस बात को झुटलाने के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ताओं के द्वारा जो आह्वान था अशोक सिंघल के द्वारा, तो हम वहाँ पहुँचे। उस समय वहाँ पर सभी राज्यों के कारसेवक आए हुए थे और जब रात्रि में हम विश्राम कर रहे थे तो उस समय एक संदेश आया कि भाई सवेरे धर्मसभा होगी और धर्मसभा के बाद ही यह निर्णय किया जाएगा कि, कि कार सेवा के अंदर सबसे आगे कौन रहेंगे, कौन निर्णय करेंगे, क्षमता और नेतृत्व कौन करेगा। जब सुबह धर्मसभा हुई तो अशोक जी सिंघल के द्वारा ये कहा गया कि मारवाड़ की जो धरती है उसमें जोधपुर विशेष महत्व रखता है, इसलिए सबसे पहले कार सेवा में आगे जोधपुर जिला ही रहेगा। इस आह्वान पर हम सभी लोग उत्साहित हो गए, क्योंकि जोश तो था ही और हमारा ये भाग्य हुआ कि सबसे पहले कार सेवा हम आगे रहेंगे। जब हम आगे बढ़े तो हनुमान गढ़ी के पास हमें रोका गया, पुलिस के द्वारा जगह जगह अवरोध किए गए और स्थानीय जो पुलिस थी वो हमें कह रही थी आप लोग चले जाओ नहीं तो मारे जाओगे। तो हम लोगों ने कहा कि हम तो घर से यही कह के आए हैं। और जब हम आगे बढ़े तो पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज हुआ, सिर फोड़ दिए गए और किसी ने कहा कि भाई ये जो चूना लगा दो आंखों के पास में जिससे इसका प्रभाव नहीं होगा आंसू गैस का, वो भी उपयोग कर लिया। लेकिन जैसे ही आगे बढ़े तो पुलिस के द्वारा गोलियां चलने लग गई। तो कुछ लोगों ने कहा कि आप डरो मत, ये प्लास्टिक की गोली है, आपकी लगेगी नहीं, थोड़ा सा टच करेगी और ये टूट जाएगी। लेकिन जब हमने देखा, एक स्थानीय जो कार्यकर्ता मेरे साथ था तो उसके गोली लगी दोस्त के, और मेरे को बोला कि अरे भाई साहब इसको देखिए ये क्या हो गया है। जब मैंने उनको देखा तो पीठ के पीछे बहुत बड़ा मांस का लोथड़ा था। तब मेरे को मालूम हो गया कि यहाँ पर कोई प्लास्टिक गोली नहीं चल रही है, सीधी गोली की कार्रवाई है। और इस प्रकार कई कार्यकर्ता नीचे गिरते गए, फिर भी हम आगे बढ़ रहे थे। और उस समय ये घटना घटी, हमारे जो सेठाराम जी परियार थे उनके भी गले के अंदर इस यहाँ गोली लगी थी और वो नीचे गिर गए। तब उनको उठा करके हम जहाँ रुके थे वहाँ पर मंदिर में ला करके प्रतिमा के अंदर उनकी बॉडी को रख दिया। और उसके बाद में और तीन चार लाशें लाए, जिसमें शरदमल कोठारी, रायमल कोठारी, महेंद्र जी अरोड़ा साहब। और फिर दूसरे दिन वार्ता हुई और वार्ता के अंदर यह तय किया गया कि भाई शरदमल जी और रायमल जी कोठारी का दाह संस्कार यही होगा और महेंद्र नाथ जी अरोड़ा साहब और सेठाराम जी परियार जी का जो देह बॉडी है वो स्थानीय अपने राजस्थान ले जाएंगे। और वहाँ से शुरू हो गया। फिर हम लोग वहाँ रुक गए। हमने कहा कि सही अशोक जी सिंघल और आह्वान करेंगे तो हम दूसरे दिन और जाएंगे, क्योंकि हमारे जो साथी थे शहीद हो गए थे और हम लोग ये कार्य करके ही आने वाले थे। फिर हमें कहा गया कि अब की बार कार सेवा में आओ, फिर दूसरी बार और कार सेवा में गए और वो कार्य हमने पूर्ण किया। भारत माता की जय।
जिस तरह से अब आपके सामने है कि अब भव्य मंदिर बन गया है, आपको कैसा लग रहा है? आपके जो साथी थे जो उनके साथ दी आपने जो मेहनत की थी,
अब हमें बहुत अच्छा लग रहा है और खुशी भी है कि आज रात जिस कार्य के लिए हमारे साथी शहीद हुए वो कार्य हमें पूर्ण हुआ। और हमारा भाग्य है कि 500 वर्ष के हिंदुओं के संघर्ष के बाद और कुछ हिंदू जो जिसे हम कह सकते हैं कि कायर हिंदू, उसके कारण ये 500 वर्ष लगे और देश की आज़ादी के बाद भी उन कायर हिंदुओं के द्वारा हमें ये इतने वर्ष इंतजार करना पड़ा, इसलिए हमें अब सावधान होना है और किसी प्रकार के भ्रमित न होकर के सभी हिंदू संगठन एक रहें और एक वाहन पर सभी एक कार्य करें। भारत माता की जय।
जी, अब आप सबसे बड़ी बात देख सकते हैं वो दौर कैसा था, खौफ था, चारों तरफ डर और खौफ और गोली चल रही थी। इस बीच ये वहाँ पर पहुँचे, इन्होंने जो काम किया और उसी का जो नतीजा है कि अब भव्य राम मंदिर बन चुका है। सेठाराम जी के भाई हमारे साथ हैं, छोटे भाई हैं। आप बताइए कि आपके भाई साहब जो गए थे, क्या क्या गए थे कि हम वहाँ जा रहे हैं?
नहीं, उस समय मेरी उम्र केवल बीस साल थी और सेठाराम जी की उम्र बाईस साल थी। तो हमको दो दिन बाद ही मालूम हुआ कि सेठाराम जी अयोध्या गए। पिताजी ने पहले ही मना कर दिया कि भाई कहीं नहीं जाना है, लेकिन उन्होंने किसी को बिना बताए अयोध्या चले गए। तो चार दिन बाद ही हमको धीरे धीरे मालूम हो गया कि वो वहाँ अपना प्राण त्याग दिए, शहीद हो गए। तो हमारे घर में कोहराम मच गया। तो बाद में जैसे ही हमारा उनकी बॉडी यहाँ पहुँची तो गांव वालों ने और नहीं समाज वालों ने भाई निर्णय किया इसको समाज के ही शमशान घाट में दाह संस्कार करेंगे। लेकिन पिताजी नहीं माने। उन्होंने कहा मेरे गांव में एक प्लॉट है, वहीं मैं समाज उनका दाह संस्कार करूंगा और उनकी चिर स्मृति में भव्य समाधि स्थल बनाऊंगा। तब गांव का पूर्ण सहयोग हुआ मिला और एक भव्य समाधि स्थल बनाई। तो उन उसके बाद दो साल बाद ही पूरे गांव के सहयोग से एक ट्रस्ट बनाया, शहीद सेठाराम स्मृति प्रन्यास। और उस ट्रस्ट के सहयोग से मथानिया में एक भव्य राम मंदिर भी उन्नीस सौ बानवे में बना लिया। और जो आज राम मंदिर बना वो हमारे सात पुण्य, सात जन्मों के पुण्य बराबर हम मानते हैं। जो देखो सेठाराम जी ने जो पुण्य कार्य राम कार्य किया और उसके पुण्य का फल हमारे पूरे परिवार को मिल रहा है। और उसी इसी उम्र में हम अपनी आंखों के वो जो जिस कार्य के लिए सेठाराम जी गए उसी कार्य को हम अपनी आंखों से देख रहे हैं।
जी, ये थे सेठाराम जी के भाई जिन्होंने बताया कि ये जो सफलता है इसके पीछे कई शहीद हुए थे। मैं बता दूं कि करीब 16 लोगों को शहादत हुई थी और उसी दौरान करीब पाँच लोग मारवाड़ के थे, बीकानेर के दो भाई थे सगे और जोधपुर के सेठाराम जी परियार और साथ में महेंद्र नाथ जी अरोड़ा और एक अन्य जिनका जो उनकी सदा शहादत हुई थी। जोधपुर से करणपुरी, ABP News.